बात आपको समझनी है वो ये है कि जब भी आप कोई स्टोरी लिखते हो, रिपोर्ट राइटिंग लिखते हो, जैसे रिपोर्ट राइटिंग भी आपके एग्जाम्स में आती है राइट, टेन मार्क्स की, या आप आंसर्स लिखते हो, आप समझना वो आंसर्स का मतलब क्या हुआ। आप जब भी कोई चीज़ लिखते हो कि भाई स्टोरी लिखी आपने, रिपोर्ट राइटिंग लिखी, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने कोई ऐसी घटना के बारे में आप बता रहे हो जो कि आपने पास्ट में की थी, ठीक है। और पास्ट की अधिकतर बातें, देखो मैं सारी तो नहीं कहूँगा, लेकिन अधिकतर बातें आपका जिससे काम चल जाएगा, आपकी अधिकतर बातें सेकंड फॉर्म से बताई जाती हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो मैंने कहा मैं गया था, तो गो की सेकंड फॉर्म क्या होती है, वेंट, तो मैं बोलूँगा I went, okay. तो पास्ट की जितनी भी बातें कहेंगे हम सेकंड फॉर्म लगाते चले जाएंगे उस सब्जेक्ट के बाद। मैंने क्लास ली थी, आई टुक क्लास। मैं आया था, आई केम, राइट। मैं लाइव आया था, आई केम लाइव। मैंने पढ़ाया था, आई टोट, टीच का हो जाएगा टोट। तो अधिकतर सेकंड फॉर्म का यूज़ करना और पास्ट के बारे में बताना, और यही आपके क्वेश्चन आंसर्स होते हैं। क्वेश्चन आंसर्स में क्या होता है, आपसे पूछा जाता है बताइए Indigo चैप्टर में क्या हुआ था, गांधी जी ने क्या किया था, कौन व्यक्ति आया था, राइट। तो सारे पास्ट के ही क्वेश्चन किए जाते हैं। अगर आप सिंपली सेकंड फॉर्म अच्छे से लगाना जानते हो तो आप आराम से आंसर बता सकते हो कि भाई गांधी जी वहाँ पे गए थे, चंपारण में गए थे, ठीक है ना, गांधी जी चंपारण गए थे। पहली बात आपको स्टोरी पता होनी चाहिए। तो जाना होता है गो, गए थे कैसे बोलेंगे, सेकंड फॉर्म लग जाएगी, अभी मैंने बताया, गांधी जी वेंट टू चंपारण, ठीक है। राजकुमार शुक्ला उससे मिले थे, मिलना होता है मीट, मीट की सेकंड फॉर्म लगानी है, अभी बताया था ना आंसर सेकंड फॉर्म में दिए जाते हैं। तो राजकुमार शुक्ला मैट, मीट की सेकंड फॉर्म हो जाती है मैट। एक मूवी भी आई थी ना करीना कपूर की शाहिद के साथ, जब we met, यानी जब हम मिले थे, पास्ट की बात थी, तो मैट हो गया। तो राजकुमार शुक्ला गांधी जी से मिला था, राजकुमार शुक्ला मैट गांधी जी। अभी पूरा चैप्टर करेंगे तो आपको एक एक बातें समझ में आएंगी। जो Chapter 5 है Indigo, जो कि लिखा किसने, लुइस फिशर ने लिखा है। तो स्टार्ट करते हैं। आप नोट करना कि अधिकतर जो चीज़ें इसके अंदर यूज़ होंगी वो होंगी सारी हमारी सेकंड फॉर्म ही यूज़ होंगी। इन सेंटेंस की जो फॉर्मेशन है वो अच्छे से समझना, जो कि आपको आंसर बनाने में ज़्यादा हेल्प करेगी। ओके, स्टार्ट करते हैं lesson. When I first visited, अब देखो यहाँ पे क्या है, विजिट का बना दिया इन्होंने विजिटेड, यानी सेकंड फॉर्म लगा दी, यानी जब मैंने विजिट की थी गांधी इन 1942। कब गांधी से विजिट की थी इसने, गांधी जी से कब मिला थे, 1942 में इसने गांधी को विजिट किया था, यानी गांधी जी से मिला था। एट his आश्रम इन सेवाग्राम, और कहाँ पर मिला था, आश्रम जो था इनका सेवाग्राम में, वहाँ पर ये मिला था। इन सेंट्रल इंडिया, जो कि कहाँ पर है, सेंट्रल इंडिया, इंडिया में। उसने कहा, तो इसकी इंग्लिश क्या होगी, से की सेकंड फॉर्म लगा दो, से होता है कहना, तो उसने कहा था, he said I will tell you how it happened, happened, happen का बन गया हैपेंड, कि कैसे हुआ था।
दैट आई डिसाइडेड, कि मैंने डिसाइड किया था, आई डिसाइडेड। तो अभी मैंने आपको बताया था ना कि हम जब पास्ट की बातें करते हैं तो हमें क्या लगा देना होता है, सेकंड फॉर्म लगानी होती है। तो मैंने डिसाइड किया था, क्लियर है, तो मैं बोलूँगा I decided to urge the departure of the British, it was in 1917। तो ये उस समय की बात है जब नाइनटीन सिक्सटीन, फिफ्टीन या सेवनटीन जो चल रहा था हमारा, जब गांधी जी पहली बार भारत में आए थे, ठीक है, और उन्होंने अपनी जो पहली जो मूवमेंट थी चंपारण आंदोलन वो स्टार्ट किया था। तो विजिट किया था इन्होंने गांधी जी ने, ठीक है ना, आप बता रहे हैं इसके अंदर। He had gone to December 1916 annual convention. Convention का मतलब क्या होता है? कन्वेंशन होता है जो सम्मेलन होता है उसे कन्वेंशन कहा जाता है। तो जो वार्षिक जो सम्मेलन था, एनुअल मतलब वार्षिक, जो वर्ष में होने वाला होता है, 1916 में वार्षिक जो सम्मेलन चल रहा था of the Indian National Congress, किसका चल रहा था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो पार्टी है उसका चल रहा था। इन लखनऊ, लखनऊ में देर वर 2301 डेलीगेट्स। डेलीगेट्स का मतलब होता है बेटा जो प्रतिनिधि होते हैं, जो चुने जाते हैं, ठीक है। तो 2301 प्रतिनिधि वहां पर आए थे एंड मैनी विजिटर्स। अब इन्हीं बातों को आप क्या कर सकते हो, अपनी लैंग्वेज में बता सकते हो, ठीक है। गांधी जी आए थे इंडिया में, Gandhi ji came to India, ठीक है। वो कहाँ पर गए थे? नेशनल कांग्रेस की कन्वेंशन में गए थे। सेकंड फॉर्म लगा दो गो की, he went to National Indian Convention, ठीक है ना, और कांग्रेस कन्वेंशन जो कांग्रेस की कन्वेंशन थी उसमें गए थे वो। देर वर वहाँ पर आए थे, आप सिंपल बना सकते हो इसको भी, वहाँ पर 2301 लोग यानी 2301 लोग वहाँ पर आए थे। सो 2301 पीपल केम देयर, कम का बन गया केम। तो आप आसानी से ऐसे सेकंड फॉर्म लगा के अपने आंसर्स बना सकते हो, बस आपको स्टोरी ज़रूर पता होनी चाहिए कि क्या क्या हुआ था, ठीक है। <clears throat> There were 2301 delegates and many visitors, बहुत सारे विजिटर्स और प्रतिनिधि वहाँ पर आए हुए थे। विजिटर्स होता है जो वैसे ही देखने के लिए एक जनता वो आई हुई थी, ठीक है। ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स, यहाँ पे जो वर्ड लिखा प्रोसीडिंग्स, प्रोसीडिंग्स का मतलब होता है कार्यवाही, जो आगे कार्यवाही चल रही थी। Gandhi recounted a peasant came up, जब गांधी जी ने रिकाउंट किया था, रिकाउंट मतलब बोलना, अपनी बातों को प्रसारित करना या बोलना, अपने बारे अपनी मन की बात कहना, ठीक है। तो रिकाउंट, रिकाउंट का बन गया रिकाउंटेड, जो उन्होंने रिकाउंट किया था। अ पीजेंट केम, अब कम का बन गया केम, मैंने कहा था पास्ट की बातें सेकंड फॉर्म से बताते हैं। तो पीजेंट का मतलब होता है किसान। क्या हुआ था जब ये वार्षिक सम्मेलन चल रहा था, गांधी जी अपना भाषण दे रहे थे, वहाँ पे गए हुए थे लखनऊ में। अ पीजेंट केम, कम का बन गया केम, आए थे, ठीक है। A peasant came up to me, यानी गांधी जी के पास आए थे, looking like an other peasant, जो कि लग रहे थे, लुक लाइक मतलब किसी के जैसे लगना, अदर पीजेंट अन्य जो किसान हैं भारत के उनके जैसे लग रहे थे in India, poor and emaciated. Poor का मतलब होता है गरीब और एमेसिएटेड का मतलब क्या होता है, दुर्बल या कमज़ोर सा। तो जैसे भारत के कमज़ोर से किसान थे वैसा ही वो लग रहा था जो कि आया था गांधी जी के पास, गया था भी कह सकते हो, who went to Gandhi ji.
एंड सेड, से का बन गया सेड, उसने कहा, उसने क्या कहा? I am Rajkumar Shukla, उसने बताया कि मेरा नाम क्या है, राजकुमार शुक्ला है। I am from Champaran, और मैं कहाँ से हूँ, चंपारण से हूँ। And I want you to come to my district, और कहता है कि मैं चाहता हूँ कि आप मेरी डिस्ट्रिक्ट में आए। Gandhi had never heard of the place, लेकिन गांधी जी ने पहले कभी चंपारण के बारे में सुना नहीं था, क्योंकि इससे पहले गांधी जी कहाँ पर थे, साउथ अफ्रीका में थे, right. It was in the foot hills, foot hills का मतलब होता है जो पहाड़ी क्षेत्र होता है, ठीक है, पहाड़ी की तलहटी वाला क्षेत्र था, वहाँ पर ये था, ये प्लेस है। ऑफ द टावरिंग हिमालय, हिमालयाज, यहाँ पे टावरिंग का मतलब क्या होता है, टावर क्या होता है, बड़े ऊंचे ऊंचे होते हैं ना, तो बड़े ऊंचे ऊंचे जो हिमालय के पर्वत हैं, तो टावर एक वर्ड भी होता है, ठीक है, वर्ब की तरह भी यूज़ किया जाता है, यानी एक्शन की तरह यूज़ किया जाता है ये। तो वर्ब के रूप में इसका मतलब हो जाता है टावरिंग, मतलब ऊंचे ऊंचे, हम क्या बोलते हैं ना गगनचुंबी, बहुत लंबी लंबी इमारतें होती हैं। तो जो बहुत ऊंचे ऊंचे जो, अ, पहाड़ हैं जो हिमालयाज़ के, उनके क्षेत्रों में ये जो चंपारण जो प्लेस है वो क्या था, बसा हुआ था। It was in, is M R का बन जाता है पास में वॉज वर, तो आपको अधिकतर आंसर सेकंड फॉर्म या फिर वॉज वर में ही देने हैं, ठीक है। It was in the foot hills of towering Himalaya, जो ऊंचे ऊंचे हिमालय के जो पर्वत हैं उनके बीच में था। Near the kingdom of Nepal, जो कि नेपाल राज्य के पास में था। Under an ancient arrangement, ancient मतलब क्या होता है, प्राचीन। अरेंजमेंट मतलब क्या होता है, जो काम करने की रीति जो इनकी चल रही थी, इनका एक समझौता या जो इकरारनामे करते थे, जो पुराना एक पद्धति चलती आ रही थी। The Champaran peasants were share croppers, जो चंपारण के जो पीजेंट्स थे, पीजेंट्स का मतलब क्या होता है, किसान, वो क्या थे, शेयर क्रॉपर्स थे। शे-, शेयर क्रॉपर का मतलब होता है बेटा बटाईदार। ये किसान ही होते हैं, ये वो किसान होते हैं जो कि दूसरे की ज़मीन पर काम करते हैं। तो इनकी जो जितने भी उपज पैदा करते हैं उसका आधा आधा हिस्सा बांट लिया जाता है, यानी जिसकी ज़मीन होती है आधा हिस्सा वो ले लेता है, और जो खुद अपना उगाता है बोता है वहाँ पे अपना, वो क्या करता है, आधा हिस्सा उसका होता है। तो यानी आधी फसल तो बेचारों की वैसे चली जाती थी, क्योंकि ना तो खुद के पास ज़मीन थी, ठीक है, और आधी फसल इनके जो मालिक थे वो ले लेते थे। तो यहाँ के किसान क्या थे, शेयर क्रॉपर्स थे, बटाईदार थे। Rajkumar Shukla was one of them, और राजकुमार शुक्ला भी उनमें से क्या था, एक था। He was illiterate, illiterate का मतलब क्या होता है, असाक्षर, यानी पढ़ा लिखा नहीं था, अनएजुकेटेड था। बट रिजोल्यूट, रिजोल्यूट का मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो कि बिल्कुल दृढ़ निश्चयी होता है। दृढ़ निश्चयी यानी जो कि बिल्कुल क्या था, सोच के अपना दृढ़ निश्चय रखता है कि हाँ मुझे काम करना है तो करना है। He had come, यहाँ पे ही हैड, अगर हैड में कन्फ्यूजन है तो हैड को छोड़ो, आप सीधा बता दो वो आया था। He came to Congress session, second form लगा के बोलेंगे वो आया था। He came to Congress session to complain about the injustice. Injustice का मतलब क्या होता है, अन्याय, ठीक है। तो अंग्रेज उनके साथ क्या करते रहते थे, अन्याय करते रहते थे। तो इसलिए उस इनजस्टिस को, जो इनजस्टिस था उनके साथ जो भेदभाव किया जा रहा था, उसको, अ, उसके बारे में बताने के लिए, उससे दूर करवाने के लिए गांधी जी के पास आए थे। Of the landlord system in Bihar, जो बिहार के क्षेत्र में जो जिम्मेदारी प्रथा इनकी चली आ रही थी उसके बारे में बताने के लिए वो आया था। And somebody had probably said, किसी ने उसको कहा था स्पीक टू गांधी जी, कि इसके बारे में किससे बात करो, गांधी जी से बात करो क्योंकि गांधी जी आपकी हेल्प इसमें कर सकते हैं। तो इसलिए वो इतना रिजोल्यूट होकर, रिजोल्यूट मतलब क्या, पूरे डिटर्मिनेशन के साथ, वो डिटरमाइंड था, बहुत ज़्यादा दृढ़ निश्चय था, निश्चय लेकर आया था कि हाँ चाहे कुछ हो जाए गांधी जी का साथ नहीं छोड़ेगा, गांधी जी के पास वो जाएगा ही जाएगा और उसको हर हाल में बनाकर लाएगा। गांधी जी ने बताया, अब बताने की इंग्लिश क्या होगी, देखो टेल होता है बताना, और बताया था पास्ट की बात है ना, मैंने बताया पास्ट के आंसर है तो सेकंड फॉर्म लगा के हम बताते हैं। तो गांधी जी ने बताया, गांधी जी टोल्ड हो जाएगा, टेल का बन जाएगा told. Gandhi ji told Shukla he had an appointment in Kanpur. उन्होंने बताया कि जो मेरी पहले से ना अपॉइंटमेंट फिक्स है, ठीक है, कहाँ पर है, कानपुर में। And was also committed to go, और कमिट किया हुआ था उसने, तो कमिट का बन गया committed. He committed to go to other parts of India, और अदर अन्य जो क्षेत्र थे भारत में उन वहाँ पर जाने की भी उसने क्या कर रखी है, कमिटमेंट पहले ही कर रखी है। तो कहता है कि मैं तुम्हारे पास तो नहीं आ पाऊँगा क्योंकि मुझे पहले उन स्थानों पर जाना पड़ेगा जहाँ पे मैंने पहले प्रॉमिस किया हुआ है। Okay, Shukla accompanied him everywhere. लेकिन शुक्ला, शुक्ला जो था उसने अकम्पनीड किया, अकम्पनी का मतलब क्या होता है, साथ जाना, तो अकम्पनीड यानी सेकंड फॉर्म लगा दी। तो शुक्ला ने हर जगह उसके साथ साथ वो जाता है। Then Gandhi ji return to his ashram, जो गांधी जी थे वो रिटर्न करते हैं, रिटर्न मतलब वापस आना, तो रिटर्न की सेकंड फॉर्म रिटर्न हो जाएगी। तो गांधी जी ने रिटर्न किया, Gandhi ji returned to the ashram, आश्रम में वापस वो फिर से आए। For weeks he never left Gandhi ji side, लेकिन कुछ वीक, वीक जो थे वो बीत गए, passed away, some weeks passed away, खुद भी अपने सेंटेंस बना सकते हो, सम वीक्स पास्ड अवे, लेकिन उसने ही डिड नॉट, या तो डिड नॉट बोलोगे, लेकिन एक चीज़ समझना, जब हम नेगेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं ना तो फर्स्ट फॉर्म लगती है डिड नॉट के साथ। कोई काम किया था तो सेकंड फॉर्म लगा दोगे, और नहीं किया था तो डिड नॉट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो उसने गांधी जी का साथ नहीं छोड़ा था, तो बोलेंगे he did not leave Gandhi ji side, Gandhi ji की साइड उसने छोड़ी नहीं, यानी गांधी जी के पीछे पड़ा रहा कि नहीं आपको चलना ही पड़ेगा। Fix a date he begged, उसने कहा कि एक डेट फिक्स करिए, ही बेग्ड। वैसे बेटा बैग का मतलब क्या होता है, बैग मतलब भीख मांगना होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर बैग का मतलब क्या है, रिक्वेस्ट करना। उसने बार बार रिक्वेस्ट की कि आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक डेट तो फिक्स करनी ही पड़ेगी। तो बैग का हो गया बैग्ड, उसने रिक्वेस्ट की। Impressed by the sharecroppers tenacity, tenacity का मतलब होता है दृढ़ता, संकल्प, उसकी जो, अ, डटा हुआ था अपनी बात के लिए, तो उसकी टेनेसिटी देखकर, and the story Gandhi ji said, तो ये सब कुछ जानने के बाद, उसकी स्टोरी जानने के बाद और उसकी दृढ़ता देखकर, ठीक है, गांधी जी ने कहा, तो सही का बन गया said. Gandhi ji said I have to be in Calcutta on such and such a date. तो गांधी जी ने बताया कि इन इन तारीख को मैं इन इन तारीख को कहाँ पर होऊँगा, मैं कलकत्ता में होऊँगा, ठीक है। कम एंड मीट मी, और आओ वहाँ पर और मुझसे मिल लो, and take me from there, और वहाँ से मुझे क्या करो, लेकर अपने साथ चल पड़ो। मंथ्स पास्ड, महीने बीत गए। अब पास्ट की बात है तो पास्ट का बन गया पास्ट, ओके।
मंथ्स पास्ट, महीने बीत गए। शुक्ला वॉज सिटिंग, शुक्ला बैठा था, on his haunches at the appointed spot in Calcutta when Gandhi ji arrived. Arrive का मतलब होता है आना, आए थे, अराइव्ड हो जाएगा। तो गांधी जब, गांधी जी जब वहाँ पर आए थे तो जो पहले से जो डिसाइडेड प्लेस था, ठीक है, वहाँ पर आकर वो क्या करते हैं, उनसे, अ, मिलते हैं। वो पहले ही मतलब वहाँ पे पहुँचे हुए थे। He waited till Gandhi ji was free, उसने वेट किया था कि जब तक गांधी जी फ्री नहीं हो जाते हैं। Months past, Shukla was sitting on the haunches, जो गांधी जी, जो शुक्ला थे वहाँ पर बैठे हुए थे, अ, पहले से ही पहुँचे हुए थे। ही वेटेड, उसने इंतजार किया था, टिल गांधी जी वॉज फ्री, और तब तक इंतजार किया था जब तक कि गांधी जी फ्री नहीं हो जाते। तो वेट किया था, तो वेट का बन गया वेटेड। देखिए उसने वेट किया था तो वेट का हो गया waited. He waited till Gandhi ji was free, then two of them boarded. Board का मतलब होता है बेटा चढ़ना। जो वर्ड्स आ रहे हैं ना इनको अच्छे से समझना, क्योंकि इनसे आपके एग्जाम में क्या होंगे, आपको नंबर मिलेंगे, ठीक है। आपको काफ़ी बुक वाले वर्ड यूज़ करने होते हैं जिससे टीचर एग्जामिनर को लगता है कि हाँ भाई बच्चे ने अच्छे से डीपली पढ़ा हुआ है। सारा कुछ ही अपने हिसाब से बना के लिखोगे, अपने वर्ड्स लिखोगे तो सारी चीज़ें नहीं चलेंगी, ठीक है। Then two of them boarded, board का मतलब होता है चढ़ना, तो चढ़ गए थे, पास्ट की स्टोरी बता रहे हैं। बोर्डेड अ ट्रेन, ट्रेन में चढ़ गए थे, for the city of Patna, Patna के लिए, इन बिहार, बिहार के लिए। There Shukla led him, lead का बन गया लेड, ले जाना। Led him to the house of lawyer named Rajendra Prasad, who later became, बने थे, बिकम का हो गया became, became president of Congress party, जो कांग्रेस पार्टी के बने थे, क्या बने थे, president of the Congress party and of India, Bharat के क्या बने थे वो, प्रेसिडेंट बने थे, कांग्रेस पार्टी के भी बने थे और भारत के प्रेसिडेंट भी कौन थे हमारे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो उसके घर पे लेके गया था, लीड होता है ले जाना, और लीड की सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी, led. He led Gandhi ji to the house of doctor Rajendra Prasad, लेके गया था। तो अपने आप आप सेकंड फॉर्म लगा लगा के सेंटेंसेस ऐसे बना सकते हो। क्लियर है? आगे देखती हैं। Rajendra Prasad was out of town, लेकिन उस समय क्या था, जो राजेंद्र प्रसाद थे वो शहर से बाहर गए हुए थे। But the servants knew, know का मतलब होता है जानना, जानते थे तो न्यू हो जाएगा second form. But the servants knew Shukla as a poor yeoman, लेकिन जो पुराने जो, जो सर्वेंट्स थे उनके, वो जानते थे कि जो शुक्ला है वो क्या है, एक गरीब योमैन है। योमैन मतलब किसान को ही बोलते हैं, एक गरीब किसान है। Who pestered their master to help the indigo sharecroppers. Pestered का मतलब क्या होता है, पेस्ट वर्ड जो होता है ना बेटा, ये उनसे बना। पेस्ट होते हैं जो छोटे मोटे कीट पतंगे होते हैं, जैसे खटमल हो गया, जो हमें लोगों को परेशान करते रहते हैं। तो यहाँ पे पेस्ट का मतलब, पेस्टर का मतलब तंग करना भी होता है, ठीक है, क्योंकि छोटे मोटे कीट पतंगे हमें तंग करते रहते हैं। तो in the same way pester का मतलब तंग करना भी होता है। तो उनको पता था कि जो अक्सर क्या करता रहता था, पेस्टर्ड देयर मास्टर, वो अपने मास्टर को जो उसके मालिक था उनको क्या करता रहता था, हमेशा पेस्टर्ड करता रहता था, तंग करता रहता था। कौन? शुक्ला, कि आओ सर हम, हमारी मदद करो। तो वो इसीलिए वो जानते थे राजकुमार शुक्ला को, तो उन्होंने इजाज़त दे दी थी उसको किस चीज़ के लिए, so they let him to stay on the grounds. जब राजेंद्र प्रसाद जो थे वो घर पे तो नहीं थे, तो उस समय उन्होंने इजाज़त दे दी कि ठीक है तुम क्या कर लो, जो आंगन है वहीं पर रुक जाओ।
आंगन में स्टे करने के लिए इजाज़त दे दी थी, ठीक है। Gandhi ji whom they took to be another peasant, take का मतलब होता है समझना, के रूप में समझना। दे टुक हिम, उन्होंने उसको समझा, अनदर पीजेंट, एक दूसरा किसान समझ लिया। उन्होंने सोचा कि भाई किसान के साथ आया तो कोई ऐसे ही गरीब किसान होगा। But Gandhi ji was not permitted to draw water from the well lest some drops from his bucket pollute the entire source. तो उन्होंने सोच, उन्होंने कहा कि जो गांधी जी है उनको परमिट नहीं किया, परमिट मतलब आज्ञा नहीं दी, परमिशन नहीं दी किस चीज़ के लिए कि भाई कुएँ से पानी नहीं लेना है, इस चीज़ के लिए उन्होंने मना कर दिया उनको। क्यों मना कर दिया कि जो पानी की जो बूंदें होंगी वो क्या हो सकती थी, कुएँ के अंदर गिर सकती थी और पूरे जो एंटायर सोर्स था, पूरे स्रोत को क्या कर सकता था, वो पोल्यूट कर देता। तो यहाँ पे गांधी जी को समझ में आया कि भारत की कंडीशन क्या थी, कि कैसे लोग जो छुआछूत में हैं, उन भेदभाव में बहुत ज़्यादा यकीन करते हैं कि सिर्फ पानी कुएँ से लेने से ही क्या हो जाएगा, हमारा जो पूरा कुआँ है वो क्या हो जाएगा, गंदा हो जाएगा। ओके, तो ये उन्होंने सोचा। आगे देखिए, तो गांधी जी को पानी लेने से मना कर दिया गया, क्या समझकर कि वो भी कोई एक अनटचेबल पर्सन होगा। तो यहाँ पे गांधी जी को पता चला कि देश के क्या हालात है, देश में बहुत ही ज़्यादा क्या थी, अनटचेबिलिटी थी बहुत ही ज़्यादा। गांधी जी ने डिसाइड किया, ठीक है, तो डिसाइड की सेकंड फॉर्म हो जाएगी decided. Gandhi ji decided to go first to Muzaffarpur. तो गांधी जी को समझ में आ गया था पहले तो हालात कि भाई भारत के हालात क्या हैं, बहुत ही ज़्यादा भेदभाव किया जाता है, छुआछूत जैसी परंपराएं देश में चल रही हैं। तो उन्होंने क्या किया, डिसाइड किया, डिसाइडेड हो जाएगा to go first to Muzaffarpur. कहाँ जाने का डिसाइड किया कि वो मुजफ्फरपुर जाएंगे। Which was en route to Champaran. En route का मतलब होता है बेटा कि जो रास्ते में पड़ती है कोई चीज़, तो उनको पता था कि वो चंपारण के रास्ते में पड़ती है वो चीज़। To obtain more complete information, वो इसलिए वहाँ पर गए थे क्योंकि वो इस चीज़ के बारे में ज़्यादा जानकारी जुटाना चाहते थे, क्योंकि जितनी ज़्यादा जानकारी हमारे पास होती है हम उतनी ही अच्छी वकालत अपनी कर सकते हैं। About conditions then Shukla was capable of imparting. Impart, impart का मतलब होता है बेटा बता देना, ठीक है। जितनी शुक्ला ने इन्फॉर्मेशन दी थी उससे ज़्यादा जानने के लिए गांधी जी अलग-अलग क्षेत्रों में, मुजफ्फरपुर के क्षेत्रों, जो मुजफ्फरपुर था वहाँ के क्षेत्रों में जाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी वहाँ के बारे में वो पता कर सकें, जिससे कि उनका केस क्या हो सके, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो सके और प्रॉब्लम उसको अच्छे से समझ में आ सके। He accordingly sent a telegram. Send का हो गया सेंट, भेजा था। ही अकॉर्डिंगली उसके अनुसार उन्होंने क्या किया था, भेजा था अ टेलीग्राम, एक टेलीग्राम भेजा था to professor J B Kripalani. किसको भेजा था, जो प्रोफेसर जे बी कृपलानी थे उनको भेजा था। Of the arts college in Muzaffarpur, जो कि कहाँ पर थे, आर्ट्स कॉलेज मुजफ्फरपुर में थे। Whom he had seen at Tagore's Shanti Niketan school, जिसको उन्होंने कहाँ पर देखा था, जो शांति निकेतन नाम का जो स्कूल था वहाँ पर वो उससे मिले थे और उनको वहाँ पर देखा हुआ था उन्होंने, ठीक है। The train, जो ट्रेन थी वो आई, तो आई आना क्या होता है, अराइव। ट्रेन के आने के लिए बेटा कम यूज़ मत करना, काफ़ी लोग ना कम यूज़ करते हैं, ट्रेन केम हो जाता है ये बना देते हैं, राइट। जो ट्रेन थी वो आई थी, अब आने के लिए यहाँ पे कम यूज़ नहीं करना, अराइव यूज़ करना है, और अराइव की सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी, arrived. Train arrived at midnight, आधी रात को जो ट्रेन, ट्रेन थी वो आई थी 15 अप्रैल 1917, जो कि 15 अप्रैल 1917 को आई थी।
Kripalani was waiting at the station with a large body of students. यहाँ पे लार्ज बॉडी ऑफ स्टूडेंट्स का मतलब क्या है? बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ। जो कृपलानी जी थे वो गांधी जी का वेट कर रहे थे बहुत सारे लोगों के साथ। तो गांधी जी जो थे वहाँ पर वो रुके थे, रुकना मतलब स्टे किया था उन्होंने। Gandhi ji stayed there for two days in the home of Professor Malkani. वहाँ पर गांधी जी रुके थे, कहाँ पर? जो मलकानी प्रोफेसर हैं उनके घर पे रुके थे। A teacher in a government school, जो कि एक टीचर थे एक सरकारी विद्यालय में उस समय। It was an extraordinary thing in those days, ये एक बहुत ही अजीब सी बात थी। Gandhi ji commented for a government professor to harbour a man like me. In smaller localities the Indians were afraid to show sympathy for the advocates of home rule. उस समय बहुत ही एक बड़ी बात मानी जा रही थी क्योंकि ऐसा इंसान जो कि राजकुमार शुक्ला था वो भी गांधी जी के साथ इतने बड़े लोगों के घर पे रुक पा रहा था। क्यों? क्योंकि वो गांधी जी के साथ जा रहा था। यानी इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा भेदभाव होता था हमारे देश के अंदर। दूसरी बात, उस समय कोई एडवोकेसी नहीं करता था। यहाँ पे एडवोकेसी का मतलब क्या है? समर्थन करना। तो बहुत ही कम लोग थे जो होम रूल, होम रूल मतलब स्वराज, अपने देश का जो रूल हो वो होना चाहिए। स्वराज की मांग हर इंसान नहीं कर रहा था, लेकिन गांधी जी एक ऐसे इंसान आए थे जिन्होंने यहाँ पर आ, यहाँ पर आकर बाहर से इस देश के लिए आवाज़ उठाई। The news of Gandhi ji's advent, advent का मतलब होता है बेटा आगमन। जो गांधी जी के आगमन की खबर थी, and of the nature of the mission spread quickly. Spread की सेकंड फॉर्म भी स्प्रेड ही होती है, तो यहाँ पर सेम ही रहेगा। दो उसका जो मिशन, मिशन था, उसकी जो सोच थी, उसकी भावना थी, उसके बारे में बहुत ही जल्दी से आसपास के एरिया में बातें फैल गई थी। स्प्रेड क्विकली थ्रू मुजफ्फरपुर, पूरे मुजफ्फरपुर में, एंड टू चंपारण, और कहाँ तक पहुँच गई थी? चंपारण तक ये बातें फैल गई थी। Sharecroppers from Champaran began arriving, begin की स्टार्टिंग सेकंड फॉर्म होगी बिगेन, राइट। तो उन्होंने बिगेन यानी शुरू कर दिया था। अराइविंग ऑन फुट, पैदल पैदल लोग आते जा रहे थे कि भाई गांधी जी से मिलना है। एंड बाय कन्वेयंस, और कुछ साधनों का प्रयोग करके भी आ रहे थे। टू सी देयर चैंपियन, किसको देखने के लिए? अपने चैंपियन को देखने के लिए, यानी गांधी जी को देखने के लिए। Muzaffarpur lawyers called on Gandhi ji to brief him. जो मुजफ्फरपुर के जो लॉयर्स थे उनको भी बुलाया गया था गांधी जी के द्वारा। They frequently represented peasants group in the court. ये वो लोग थे, वो लॉयर्स थे जो कि अक्सर किसानों की तरफ से, पीजेंट्स की तरफ से कोर्ट्स में जाया करते थे उनके केस लड़ने के लिए, उनको प्रेजेंट करने के लिए। हालांकि वो जीतते कुछ नहीं थे, कुछ कर नहीं पाते थे, ठीक है, क्योंकि चलती किसकी थी? अंग्रेजों की चलती थी, पावरफुल लोगों की चलती थी। They told him about their cases, उन्होंने बताया। टेल का हो जाएगा टोल्ड। बस इस सेकंड फॉर्म अच्छे से समझ गए ना आप, तो आप आसानी से सारे क्वेश्चन आंसर अपने आप बना बना कर कर पाओगे, ठीक है। तो उन्होंने बताया था, they told him about their cases. जो जितने भी ये हमारे जो वकील आए थे, जो कि हमेशा पीजेंट्स को लेकर कोर्ट्स में जाते थे, उन्होंने बताया, they told about their cases, अपने केसेस के बारे में बताया। And reported the size of their fee, और अपनी फीस के बारे में ही बताया। रिपोर्ट का हो गया रिपोर्टेड।
गांधी जी चाइडेड, चाइड होता है डांटना, तो गांधी जी ने डांटा सबको, तो चाइड का हो गया chided. Gandhi ji chided the lawyers, सभी वकीलों को डांट दिया गांधी जी ने, for collecting big fee, big fee from the share croppers. किस लिए डांटा कि आप इतनी बिग फी जो शेयर क्रॉपर्स हैं उनसे ले रहे हो, बेचारे बटाईदार किसानों से इतनी ज़्यादा फीस लोगे तो कहाँ से केस लड़ पाएंगे, क्योंकि उनके पास तो पैसे ही नहीं होते डेफिनेटली, राइट। तो इस बात के लिए गांधी जी बहुत गुस्सा हुए कि आपको इतने पैसे नहीं लेने चाहिए क्योंकि गरीब किसान हैं, इनकी तो मदद करनी चाहिए आप लोगों को। He said, उसने कहा, I have come to the conclusion, मैं इस कंक्लूजन पे आया हूँ, इस निष्कर्ष पे आया हूँ, that we should stop going to law courts, कि हमें कोर्ट्स में ही नहीं जाना चाहिए क्योंकि कोर्ट्स में जाने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। अगर कोर्ट्स में जाएंगे, इतने पावरफुल लोग हैं और इतनी हाई लेवल की तुम फीस लोगे तो ये लोग हैं कभी भी अपने जो केसेस हैं नहीं जीत सकते। तो इससे क्या था, ये बहुत ही लोग डरे हुए थे, ना तो अंग्रेज उनको जीतने देते थे, दूसरा फीस इतनी हाई थी और ना ही इतनी हिम्मत कर पाते थे। Taking such cases to the courts does little good. Do little good का मतलब क्या होता है, बहुत ही कम फायदा होना। कोर्ट्स में जाने का कोई फ़ायदा नहीं हो पाता, कभी भी हम नहीं जीत पाते। Where the peasants are so crushed, क्यों नहीं हो पाता ऐसा, क्योंकि जो पीजेंट्स है, किसान, बहुत ही ज़्यादा क्रश्ड हैं। क्रश्ड मतलब क्या, वो दबे कुचले हैं। क्रश्ड मतलब दबे कुचले। एंड फियर स्ट्राइकन, और डर से घिरे हुए हैं। उनके मन में इतना डर बैठा हुआ था कभी भी वो अंग्रेजों के खिलाफ या किसी के खिलाफ भी अपनी आवाज़ नहीं उठा पाते थे। Law courts are useless, Gandhi ji ने कहा कि लो कोर्ट्स में जाना कोई फ़ायदा नहीं है, सब कुछ यूजलेस है, व्यर्थ है। The relief, the real relief for them is to be free from fear. तो पहला डर तो तब निकलेगा जब इनके मन से डर निकलेगा। The real relief for them is to be free from fear, उनको डर से मुक्त करना होगा सबसे पहले, तब जाके कोर्ट्स में वो अपनी आवाज़ें उठा सकते हैं। Most of the arable land, arable का मतलब क्या होता है, एरेबल होता है बेटा कृषि योग्य भूमि, उसको एरेबल कहते हैं, जिसमें हम कृषि कर सकते हैं। Most of the arable land in the Champaran, Champaran district में was divided into large estates owned by the Englishman. अलग अलग जागीरों में बांटी गई थी, जो कि ओन्ड, ओन मतलब होता है मालिक होना, owned by the Englishman, second form लग गई। जो किस लिए इंग्लिशमैन जो थे, अंग्रेज थे, उन्होंने क्या कर रखा था, उन पर अपना हक जमा रखा था, उन्होंने कब्जा कर रखा था। And worked by Indian tenants, जो और भारतीय जो किराएदार होते थे वो इनके ऊपर क्या करते थे, काम करते थे। तो वर्क का हो गया बेटा वर्कड, किया जाता था काम। जमीन के किसानों की थी और काम कौन करते थे, गरीब जो हमारे किराएदार होते थे या छोटे मोटे जो किसान होते थे वो करते थे। The chief commercial crop was indigo, और जो चीफ जो सबसे ज़्यादा अच्छी जो कमर्शियल, कमर्शियल मतलब जिसमें हम बेचकर पैसा कमा सकते हैं, व्यापारिक फसल थी वो क्या थी, इंडिगो थी, नील की खेती थी। The landlords compelled all tenants, और जो लैंडलॉर्ड्स थे वो कंपेल्ड करते थे। कंपेल मतलब होता है विवश करना, मजबूर करना, उनको उनके ऊपर दबाव डालते थे, तो कंपेल का हो गया compelled.
ऑल टेनेंट्स जो छोटे मोटे किराएदार या किसान होते थे उनको दबाते थे। टू प्लांट देयर ट्वेंटीथ्स, वो कहते थे कि उनको कितना करना पड़ेगा, लगभग बीस जो है जो हिस्सा था उसका, और या फिर पंद्रह परसेंट ऑफ देयर होल्डिंग्स, जो उनकी जोत थी, होल्डिंग मतलब होता है उनका जो हिस्सा या जोत जिसे हम कहते हैं, उसका पंद्रह परसेंट उसको उगाना पड़ता था विद इंडिगो, और इंडिगो के साथ उगाना पड़ता था। And surrender, surrender the entire indigo harvest as rent, और बाकी जितनी भी जो उनकी वो थी, अ, फसल थी, क्रॉप होती थी, उसको सरेंडर करना पड़ता था रेंट के रूप में, किराए के रूप में उनको देना पड़ता था। This was done by long term contract, और इसके लिए एक लंबा कॉन्ट्रैक्ट कर दिया जाता था फाइ-, फाइनल, कि हाँ भाई ये कॉन्ट्रैक्ट है, इसके अनुसार आपका काम होगा, अगर नहीं कर पाते हो तो मत करो। तो लेकिन मजबूरी में गरीब किसानों को क्या करना होता था, इन पर काम करना पड़ता था। This was done by a long term contract, तो एक लंबे कॉन्ट्रैक्ट के साथ उनको बांध दिया जाता था ताकि उनकी आने वाली पीढ़ियाँ हैं वो भी मजबूरी में वहीं पर उसी को, उसी कर्ज को उतारती रहें हमेशा। ठीक है, तो ये सिस्टम चल रहा था, यानी किसी किसानों को बहुत ही बुरी तरह क्या कर-, किया जाता था उस समय, दबाया जाता था। इससे आगे हम कल लाइव में पढ़ेंगे, आज इतना ही। ओके।